दोस्तों हाल ही में प्रेंका चोपडा ने अपने सरनेम के आगे से अपने पती का सरनेम हटा दिया है अब तक इनका इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर नाम था प्रेंका चोपडा जोनस जिसमें से अब इन्होंने जोनस हटा दिया है जिस वजा से यह बात काफी तेजी से फेल रही है कि दोनों जल्द ही तरलाक लेने वाले हैं दोनों के रिस्ते के बीच दरार आ चुकी है जिसके चलते प्रेंका चोपडा ने अपने सरनेम के आगे से अपने पती का सरनेम हटा दिया है इनके रिस्ते के बीच आई दरार की वज़ा साफ हो चुकी है बताया जा रहा है कि इन दोनों के बीच कोई तीसरा आ चुका है जिसकी वज़ा से इन दोनों के रिस्ते के बीच दरार आ गई है दोनों को हाल ही में दिवाली के मौके पर एक साथ देखा गया था साथ ही कई पार्टीज में भी दोनों को साथ देखा गया था लेकिन अचानक प्रेंका के इस फैसले से ऐसा लग रहा है कि दोनों की रिस्ते के बीच सच में कोई आ गया है जब से इन दोनों की डाइवोस की खबरे सामने आई है तब से ही इनके फैंस काफी ज़ादा परिशान है दोनों को पावर कपल कहा जाता है और अगर ये पावर कपल अलग हो जाता है तो ये बहुत ही दुख की बात होगी आपको बता दे कि हाल ही में आमिर खान ने भी अपनी दूसरी पत्नी से डाइवोस ले लिया है और कुछ ही महीने पहले समान्था ने भी अपने पती से तलाक लेकर न चार साल पुरा नरिस्टा खत्म कर दिया अब प्रेंका और निक की डाइवोस की खबरे सामने आ रही है तो दोस्तों आपको क्या लगता है प्रेंका चोपडा और निक जोनस की तलाग की खबरी एक रूमर है या नहीं हमें अपनी राय कमेंट बोक्स में कमेंट करके ज़रू बताएं साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले